खबरों में बने राने के लिए देखते रहें केनन मेडिया सब्सक्राइब करें हमारा चैनल हाँ पैल आइकन दवाना ना भूलें देल्या प्रबंद दुवारा में तरीब एक लाख रुपे की छात्रवर्ती वित्रित की गई स्थान क्राप किया तो इसको भी 11,000 पे से समान क्या जार रहा है नेक्स क्राप किया है उन्होंने बनो ऐसी जिलास्तर पे नहीं बलकि दस हजार पे मासिक प्राप कर रही है प्राप कर रही है अज लेटम जैम्स में क्या संदेश देना चाहिए बच्चों आज लेटम जैम्स पॉब्लिक स्कूल का एन्वर प्राइस दिस्टिबूशन फंक्शन है जिसके अंदर यहां के बच्चों ने बहुत ही अच्छे सांस्कृतिक, कल्चृरल, पैट्योटिक और जो शोशल जो एक्टिविटीज हैं वो परफॉर्म की है मैं इन बच्चों के उजुल भवश्य की कामना करता हूँ इसके लावा यहां पर जो बच्चों का अकेडमिक और एजवल है जो स्पोर्ट्स की जो अकेडमिक परफॉर्मेंस है वो भी बहुत शांदार है तो इस स्कूल की मैनेजमेंट को यहां के टीचर्स हैं यहां के स्टूडेंट्स को मैं शुब कामना यह देता हूँ कि गोहाना के अंदर इतना अच्छा स्कूल है जो बच्चों के और आ डवलोप्मेंट पे ध्यान देता है अगे प्रेक्टिकल एजुकेशन की शायद जरूरों को इस तरह का वह आज कैसे पढ़ाई करें आप एक्जाम भी आने वाले कि आपको कहना ठीक है बच्चों को बेसिक एजुकेशन पर फोकस करना चाहिए बच्चे आज की डाइवर्ट होते जा रहे हैं जो इंटरनेट ह सारे हैं बच्चे उसकी तरफ डाइवर्ट हो रहे हैं तो मैं पेरेंट से भी अपील करता हूं टीचर से भी कि बच्चों को उनके जो कल्चर है हमारा हमारा जो समाज समाजिक जो ताना बाना है उसके बारे में बताएं और बच्चों को बताएं कि शिक्षा ही यह कैसा हैं जिससे हम काम्याबी की उच्छे स्थर पर जा सकते हैं। अगर सर्वांगेन विकास की कि जाए इस त्वीब साथ , तो बच्छों का सर्वांगेन विकास है। उसके लिए बच्छों से उनके उपर ध्यान दे आज कल जो मोबाईल हैं या टीवी हैं इंटरनेट हैं या जो teenagers हैं जिनको हम vehicles दे देते हैं वो बहुत ही खतरनाक है हम बच्चों को अपने जो सामाज के बारे में बताएं हम शिक्षा के बारे में बताएं और उनको future के बारे में बताएं कि सिक्षा के माध्यम से और sports के माध्यम से हमारे इस एरिया में स्पोर्ट्स की भी पर्सनेल्टी बहुत निकल के आ रही है जो नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे जा रही है तो मैं सभी बच्चों को यही काऊँँगा, इसपोर्ट्स में भी पाटिसपेट करिए और जो इविंट्स हैं, सभी में पाटिस